Hello everyone and welcome to the YouTube channel of EduTap. Guys, आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Economic Survey का Part 6 और Part 6 में हम क्या पढ़ेंगे, चैप्टर नंबर 13 के दो इंपॉर्टेंट टॉपिक जो मैंने Part 3 में आपको बताए भी थे कि हम ये दो टॉपिक बाद में स्पेशल एक सेशन बनाएंगे उसमें कवर करेंगे। वो टॉपिक्स हैं हेल्थ और सोशल वेलफेयर प्रोग्राम। अब हम इन्हें अलग क्यों पढ़ रहे हैं? हम इन्हें अलग से इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि ये जो टॉपिक है ये आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ इसमें बहुत सारा डेटा हो दिया हुआ है, तो I didn't wanted कि ऐसा हो कि आ, हम ज़्यादा कंफ्यूज हो जाए बहुत सारा डेटा देखकर, तो हम इन्हें अलग से कवर करने वाले हैं। और इसी वजह से अगर अब तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है then subscribe to our YouTube channel, जहां पर आपको ये सारी वीडियोस रेगुलरली, पूरी सीरीज़, पूरा Economic Survey मिल जाएगा एक जगह पर। Also join our Telegram channel, जहां पर आपको इन सारी वीडियोस की पीडीएफ फाइल मिल जाएगी। हमारी जो Economic Survey की समरी की पीडीएफ है वो भी आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी। हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। सो, बिना डिले किए हुए शुरू करते हैं हमारे पहले टॉपिक के साथ, हेल्थ। देखो, हेल्थ जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट सोशल सेक्टर है, जहाँ पर अगर आप ध्यान दोगे तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में भी सोशल वेलफेयर की बात की गई है कि जो इंडिया है वो एक सोशल वेलफेयर वाली कंट्री, जहाँ पे हम लोग सोशल वेलफेयर पे काफ़ी फोकस करते हैं। ठीक है, सो uh, जब हम सोशल वेलफेयर की बात करेंगे तो हेल्थ बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपोनेंट हो जाता है, जहाँ पे गवर्नमेंट को काम करने की ज़रूरत है, पॉलिसीज़ लेकर आने की ज़रूरत है, क्योंकि अगर हेल्थी पॉपुलेशन होगी तो हमारा ह्यूमन रिसोर्स अच्छा होगा, ह्यूमन रिसोर्स अच्छा होगा तो डेवलपमेंट भी अच्छी होगी। सो, इस वजह से हेल्थ बहुत इंपॉर्टेंट है। अब हम शुरू करते हैं कि Economic Survey में हेल्थ से रिलेटेड कौन कौन से प्रोग्राम दिए हुए हैं जो स्टेट ने लॉन्च किए हैं in under the health department. जो हमारा पहला प्रोग्राम है वो है हमारा national vector borne disease control programme. इसके अंदर अब मैंने कुछ डेटा दिया हुआ है। ये जो प्रोग्राम है ये मैंने अच्छे से बहुत ही डिटेल्ड वे में डिस्कस किया है। हमारी एक प्लेलिस्ट है, ओके, हमारी प्लेलिस्ट थी वेलफेयर पॉलिसी की, वेलफेयर वेलफेयर पॉलिसी की, ठीक है, जो आपको कहाँ मिलेगी, हमारे यूट्यूब चैनल पे आपको ये प्लेलिस्ट मिल जाएगी। इसके अंदर मैंने ये ये सारे ही प्रोग्राम बहुत ही डिटेल वे में डिस्कस किए हुए हैं कि वेक्टर बोर्न डिसीजेज होती क्या है, क्या गवर्नमेंट ने किया है। साथ ही साथ उसमें Economic Survey, जो इससे पहले वाला Economic Survey है उसका भी डेटा मैंने डिस्कस किया है। बाकी जो नया डेटा ऐड हुआ है वो हम यहाँ पे पढ़ लेते हैं। तो 1,59,511 स्लाइड्स जो थी उनको एग्जामिन किया गया, उनमें से सिर्फ 15 स्लाइड्स पॉजिटिव फाइंड गई हुई थी, ठीक है, जिनमें 15 ही स्लाइड थी जिसमें वेक्टर बॉर्न डिसीजेज से पॉजिटिव डिसीजेज मिली थी। दूसरी बात, दूसरा पॉइंट क्या दिया हुआ है, ये दिया हुआ है कि कोई भी डेथ नहीं हुई है मलेरिया से, कोई भी डेथ इस पीरियड में रिपोर्ट नहीं की गई है मलेरिया से।
सो, अभी स्टेट में मलेरिया से कोई डेथ रिपोर्ट नहीं हुई है, तो हम ये मान सकते हैं कि मलेरिया नहीं है स्टेट में। दूसरा जो हमारा प्रोग्राम है वो है नेशनल लेप्रोसी इरेडिकेशन प्रोग्राम, ठीक है। तो लेप्रोसी इरेडिकेशन प्रोग्राम के बारे में मैंने यहाँ पे इस प्लेलिस्ट में आपको हमारे हमारा जो प्रोग्राम है हेल्थ से रिलेटेड जो हमारी पॉलिसीज़ है उसमें मिल जाएगा, ठीक है, वो आप देखिएगा ज़रूर जाके। दूसरी चीज़, अभी जो इस Economic Survey में हमें डेटा दिया हुआ है वो क्या है कि प्रिवलेंस रेट जो है वो पहले 5.14 हुआ करता था 1995 से 1996 से लेके, अगर हम अब बात करते हैं 2021 टू 2022, ठीक है, इसके अंदर कितना हो गया है ये रेट 0.18 पर थाउजेंड हो चुका है। और new cases of leprosy detective were 93, यानी 93 लेप्रोसी केसेस डिटेक्ट हुए हैं नए टिल दिसंबर 2021। मैंने पहले वाले सेशंस में भी बताया था कि जितना भी डेटा हमें प्रोवाइड है Economic Survey में वो दिसंबर 2021 तक है, उसके बाद का नहीं है। तो जो भी आपको डेटा मिल रहा है वो दिसंबर 2021 तक मिल रहा है। जो हमारा थर्ड प्रोग्राम है और इम्पॉर्टेंट भी है वो है हमारा national TB elimination programme, NTEP बोलते हैं जिसको, और revise national TB control programme RNTCP, ठीक है, दोनों ही नाम से जाना जाता है। इसके अंदर क्या किया हुआ है कि दो cartridge based nucleic nucleic acid and amplification test machine state has been got universal drug susceptibility test performance 95% one of the highest India. यानी स्टेट में ये जो दो टेस्ट के प्लांट है, दो सेंटर्स हैं ऐसे इंस्टॉल किए गए हैं जहां पर ये टेस्ट किया जाता है, जिनकी परफॉर्मेंस 95% बोली जाती है। उसके अलावा state has rolled out incentives, यानी 500 पर patient to all TB patient, यानी 500 रुपये मिलेंगे हर टीबी पेशेंट को फॉर न्यूट्रिशनल सपोर्ट, ठीक है, न्यूट्रिशन सपोर्ट के लिए, क्योंकि देखो टीबी ऐसी बीमारी है जिसके अंदर कमज़ोरी भी आती है और बहुत हार्म होता है बॉडी को, उसमें आपको प्रॉपर न्यूट्रिशन लेने की ज़रूरत होती है। तो उस चीज़ के लिए साथ जो पेशेंट है उनकी टेस्टिंग तो करा ही जा रही है, साथ ही साथ उनको 500 पर पेशेंट पैसे भी दिए जाएंगे ताकि न्यूट्रिशन सपोर्ट मिल सके। आगे बात करते हैं अपनी नेक्स्ट स्कीम की, नेक्स्ट प्रोग्राम की, that is national programme for control of blindness, ठीक है। तो इसमें आपको ज़्यादा कुछ नहीं पढ़ना है, आपको ये देखना है कि कितने केसेस आए। तो दिसंबर 2021 तक अगर हम बात करते हैं तो 24,400 कैटरेक्ट ऑपरेशन परफॉर्म किए गए हैं। इसे बस पढ़ लेना, इतना याद करने की ज़रूरत नहीं है, I don't think इस पर क्वेश्चन आएगा। नेक्स्ट जो हमारा प्रोग्राम है लेकिन वो इंपॉर्टेंट है, उसका डेटा आपको पता होना चाहिए, जो कि है नेशनल फैमिली वेलफेयर प्रोग्राम, ठीक है। ये जो है एक community need need assessment approach पे बेस करता है। ये जो प्रोग्राम है ये लॉन्च कैसे किया गया, कम्युनिटी नीड्स बेस। अब क्या होता है कम्युनिटी नीड असेसमेंट अप्रोच कि देखो डिफरेंट कम्युनिटीज़ की डिफरेंट नीड होती है, कहीं पर पॉपुलेशन ज़्यादा है, कहीं पे पॉपुलेशन कम है किसी कम्युनिटी में, किसी डिस्ट्रिक्ट में, तो उनकी नीड के अकॉर्डिंग प्रोग्राम के जो प्रोविजन है उनको इम्प्लीमेंट किया जाएगा, उनकी ज़रूरतों के अकॉर्डिंग, हर कम्युनिटी हर जगह की ज़रूरतों के अकॉर्डिंग इस प्रोग्राम में उसके प्रोविजन को इम्प्लीमेंट किया जाएगा, कहाँ पे किस चीज़ की ज़्यादा ज़रूरत है। उसी को हम क्या बोलते हैं, कम्युनिटी नीड्स असेसमेंट अप्रोच। ठीक है, कम्युनिटी नीड्स को, ज़रूरतों को असेस किया जाएगा, जाना जाएगा, एनालाइज किया जाएगा और उसके बेसिस पे अप्रोच लेकर आएंगे। ठीक है, अगर हम बात करें इस प्रोग्राम के अंदर में अभी तक 1349 स्टरलाइजेशन हो चुके हैं, 1299, ठीक है, P P I U C D कर चुके हैं। ये सब आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है। Basically you need to remember is कि ये जो हमारा प्रोग्राम है कम्युनिटी नीड असेसमेंट अप्रोच पे बेस्ड है और इसके अंदर फैमिली वेलफेयर की बात की जाती है। ठीक है, पॉपुलेशन कंट्रोल और ये फैमिली, हेल्दी फैमिली के जो कंसेप्ट है उसको लेकर आया गया, उसी के प्रोविजंस को इसमें इम्प्लीमेंट किया जाता है। दूसरा जो हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट प्रोग्राम है वो है यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम, यानी यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन होने की ज़रूरत है। इसके अंदर वही लेकर है, जैसे नाम से ही पता चलता है। एम क्या है इसका? इसका एम है कि मॉर्बिडिटी और मोर्टेलिटी जो है किसके अंदर, कौन तीन कैटेगरी दी गई है ये आपको याद रखनी होगी इसमें, मदर, चिल्ड्रन एंड इन्फेंट्स। ठीक है, कौन सी तीन कैटेगरी जिनके अंदर मॉर्बिडिटी और मोर्टेलिटी को कम करना है, यानी जो जिनकी डेथ होती है, अब भले हम उसे इन्फेंट मोर्टेलिटी बोल दें या फिर मैटरनल मोर्टेलिटी बोल दें, ठीक है, तो किस तीन कैटेगरी की बात की यहाँ पे, मदर्स की, चिल्ड्रन की और इन्फेंट की, यानी इन पर ज़्यादा फोकस कर रहा है ये प्रोग्राम इस इस पीरियड के दौरान में। ठीक है, जो वैक्सीन है प्रिवेंटेबल डिसीजेस कौन कौन सी दी जाती है इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम में, ये बहुत ही ज़रूरी है। प्लीज़ do remember कि अब कौन कौन से जो डिसीजेज हैं वो उन्हें कवर किया जाता है इस प्रोग्राम के अंदर में। तो पहले हमारी tuberculosis, diphtheria, pertussis, neonatal tetanus, ठीक है, नहीं हो गया नियोनाटल टेटनस, और फिर है हमारी pneumonia, poliomyelitis and measles, rubella have shown remarkable reduction. इन सब ने रिमार्केबल रिडक्शन दिया हुआ है। अब आपका जो होमवर्क है वो ये है कि आपको ये देखना है कि इसके अंडर में कौन कौन सी डिसीज़ को कवर किया गया है। और एक और हमारी स्कीम है वो है इंद्रधनुष, इंद्रधनुष स्कीम है हमारी, ठीक है, सुना भी होगा आपने नाम इसका। इंद्रधनुष स्कीम के अंदर जो कौन कौन सी, जो इंद्रधनुष प्रोग्राम है हमारा वो भी इम्यूनाइजेशन को लेकर है, तो आपको ये देखना है उसके अंदर कौन कौन सी जो डिसीजेज हैं उनको कवर किया गया है। पहले स्टार्टिंग में दस थी, अब कितनी हो गई है वो आपका होमवर्क है। डू नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि इंद्रधनुष के अंदर कौन कौन सी, कितनी, don't tell me exactly कौन कौन सी है, you can tell me the number of diseases that is covered, कितनी नंबर ऑफ डिसीजेज जो इंद्रधनुष के अंडर में कवर की गई हैं। Coming on to our next scheme, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, हिम केयर। इसको मार्क कर लेना इंपॉर्टेंट। I hope आप लोग कॉपी और पेंसिल अपना लेके बैठे होंगे, ठीक है।
क्योंकि you have to write all this. मैं आपको इंपॉर्टेंट चीज़ें बताती जाऊंगी, उनके नाम लिखिए और फिर लेटर ऑन जब आपको समरी पीडीएफ मिलेगी उसमें से नोट्स बना लेना। यहाँ पे आपके कंसेप्ट क्लैरिफिकेशन के लिए आ, मैं पढ़ा रही हूँ। तो हिम केयर लिख लो कि हिम केयर पढ़नी है। हिम केयर में आपको क्या करना है कि किस फैमिलीज़ के लिए जो आयुष्मान भारत में फैमिलीज़ कवर नहीं होंगी, ठीक है, आयुष्मान भारत हम लेकर आए, आयुष्मान भारत में भी कुछ फैमिलीज़ नहीं कवर हो पाएंगी, उनके लिए इस स्कीम को लेकर आया गया है कि जो लोग उसमें मिस हो जाएंगे उन्हें यहाँ पर इंटाइटलमेंट मिलेगा, यहाँ पे उन्हें सारी फैसिलिटीज़ और सब्सिडीज़ जो होगी या ट्रीटमेंट के लिए जो एक ग्रांट दी जाएगी वो सब यहाँ पे मिलेगा उनको। और वो किसी भी साथ ही साथ जो फैमिलीज़ है वो आयुष्मान भारत में भी ना हो, साथ ही किसी भी गवर्नमेंट की रीइंबर्समेंट फैसिलिटी में नहीं, प्रोग्राम में पार्ट नहीं है, यानी जो कहीं भी छूट गए हैं लोग उनको इसके अंदर में लेकर आया जाएगा। इसके अंदर कैशलेस ट्रीटमेंट का कवरेज दिया हुआ है, वही जो हमारा आयुष्मान भारत का है 5 लाख पर ईयर का। टिल डेट इतनी फैमिलीज़ जो है हमारी 5.13 लाख फैमिलीज़ है उनको रजिस्टर किया जा चुका है और 2.19 लाख बेनिफिशियरी ने ऑलरेडी कैशलेस ट्रीटमेंट ले चुका है। कितने अमाउंट का? 198.19 crore since the inception of the scheme. ठीक है, ये स्कीम भी मैंने अपने वेलफेयर पॉलिसीज़ वाले लेक्चर में कवर की है, जाइए उन लेक्चर्स को देखिए और पढ़िए अच्छे से, इस स्कीम को प्रिपेयर कीजिए। यहाँ से क्वेश्चन कहाँ से आ सकता है, तो क्वेश्चन यहाँ से डायरेक्टली आ सकता है कि अभी तक कितनी लाख ऑफ फैमिलीज़ रजिस्टर कर चुकी हैं अंडर हिम केयर, तो ये आपको पता होना चाहिए। कितना कवरेज दिया जाता है, 5 लाख पर ईयर का दिया जाता है। फर्स्ट स्टेटमेंट से भी क्वेश्चन आ सकता है कि कौन सी फैमिलीज़ हिम केयर के अंडर में आती है, जो फैमिलीज़ आयुष्मान भारत में कवर नहीं की गई हैं, साथ ही साथ किसी भी गवर्नमेंट के मेडिकल रीइंबर्समेंट प्रोग्राम के अंडर में नहीं है, उनको हिम केयर में फैसिलिटी जो ग्रांट है प्रोवाइड की जाए की जाएगी। अब हम बात करते हैं another important health care programme that is Ayushman Bharat, जिसको प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना भी बोलते हैं, जो उसके अंडर में ही आती है। तो आयुष्मान भारत में हेल्थ इंश्योरेंस कवरेज दिया जाएगा, वही बताया मैंने, जैसे कि सेम ही है हिम केयर वाला 5 लाख पर ईयर का। अप्रॉक्सीमेटली इतनी फैमिलीज अभी तक कैशलेस ट्रीटमेंट ले चुकी हैं। इसके अंदर गोल्डन कार्ड बनवाया हुआ है, इतनी फैमिलीज़ को मिल चुका है और इतनी फैमिलीज़ ने जो कैशलेस ट्रीटमेंट है उसको अवेल कर लिया और इतना गवर्नमेंट का खर्चा बैठ चुका है इस चीज़ पे। तो बेसिकली आपको आयुष्मान भारत में क्या याद रखना है, आपको याद रखना है कितने का कवरेज दिया गया है और कितनी फैमिलीज़ एंटाइटल्ड हैं इसके अंदर, इतनी फैमिलीज़ एंटाइटल्ड है इसके अंदर, ठीक है। Coming on to our next scheme that is health and wellness centres. अब हेल्थ और वेलनेस सेंटर बनाए जाते हैं, किस लिए बनाए जाते हैं? इसलिए बनाए जाते हैं ताकि बेटर हेल्थ क्वालिटी और बेटर हेल्थ सर्विसेज प्रोवाइड की जा सके, भले ही वो प्राइमरी हेल्थ सर्विसेज हो, सेकेंडरी हो या फिर टर्शरी हो। इसके अंडर में आप कौन कौन से सेंटर है, कितनी तरह के होते हैं, तो all health sub centres, primary health centres हैं हमारे, अर्बन प्राइमरी हेल्थ सेंटर्स हैं, ठीक है। टोटल नंबर इतना है and 20 number have been notified as HWS, यानी ये जो सारे सेंटर्स हैं ये HWS के अंडर में आते हैं। आपको याद क्या रखना है कि इसके अंदर प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी सारी ही हेल्थ केयर सर्व को केटर किया जाता है, यानी हर तरह की हेल्थ केयर सेंटर्स बनाए जाते हैं। कुछ प्राइमरी बेस्ड होते हैं, कुछ सेकेंडरी बेस्ड होते हैं, कुछ टर्सरी बेस्ड होते हैं। National programme for prevention and control of cancer, diabetes and stroke, ये हमारा दूसरा प्रोग्राम है। इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, क्या याद रखना है आपको इसमें, सिर्फ ये चीज़ याद रखनी है कि इसके अंदर में कितने प्रोग्राम्स आते हैं। अब ये एक ना एक बड़ी अम्ब्रेला स्कीम है, एक अम्ब्रेला प्रोग्राम है। अम्ब्रेला प्रोग्राम कहाँ किसे कहते हैं, जो बहुत बड़ा एक प्रोग्राम होगा उसके अंदर छोटे छोटे और भी प्रोग्राम होते हैं, उसे हम अम्ब्रेला स्कीम या अम्ब्रेला प्रोग्राम बोलते हैं। तो ये अम्ब्रेला प्रोग्राम है जिसके अंदर ये हमारी टेली स्ट्रोक प्रोजेक्ट भी आएगा, नेशनल डायलिसिस प्रोग्राम आएगा, कैंसर केयर यूनिट्स आएंगी, ई हेल्थ कार्ड आ जाएगा, पैलिएटिव केयर यूनिट्स आ जाएंगी, इंटीग्रेटेड निरोग क्लिनिक आ जाएंगे, प्रमोटिंग स्कूल इनिशिएटिव 2020। अब आपको याद रखना है, मैंने इसमें ईयर्स भी दिए हैं किसी के, तो वो ईयर्स याद रखने हैं, ये कब लॉन्च किए गए, आपको याद रखना है कि ये जो प्रोग्राम्स हैं ये कौन से हैं। आई होप क्लियर होगा। आगे बात करते हैं एडोलेसेंट हेल्थ प्रोग्राम। एडोलेसेंट जो होती है वो एक बहुत ही वनरेबल स्टेज होती है, साथ ही इंपॉर्टेंट होती है क्योंकि these are the future of India. ठीक है, एडोलेसेंस जो है वो यंग इंडिया में पार्ट लेंगे, हमारा जो डेमोग्राफिक डिविडेंट है उसको बढ़ाएंगे, उसका पार्ट बनेंगे। सो इनकी केयर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, साथ ही बहुत ही वनरेबल स्टेज होती है। तो आपको कुछ नहीं याद रखना है, आपको बस ये याद रखना है कि इसके अंदर कवर किसे किया जा रहा है, फोकस एडोलेसेंस पे किया जा रहा है। Coming on to our next program that is national AIDS control programme. अब ये बहुत ही बड़ी स्कीम है, बहुत ही बड़ा प्रोग्राम है। इसके अंदर आपको क्या याद रखना है, आपको याद रखना है कि integrated counselling and testing centres, ठीक है, बनाए गए हैं। तो उसके अंदर आपने आपको दिया हुआ है कि कितने बनाए हैं, तो बेसिकली याद रखो कि सेवन जो है इनमें से diagnosed as human immunodeficiency virus positive, यानी इतनी टेस्टिंग की इन्होंने, उसमें से सात लोग पॉजिटिव आए थे। तो इतना याद रखो, बस जो बेसिक नाम है ना प्रोग्राम के, ठीक है, उनका याद रखो कि इसके अंदर में क्या आता है, integrated counselling and testing centres आते हैं, ठीक है। उसके अलावा ये सारी जो हमारी इन्फेक्शंस हैं इनको टेस्ट किया जाता है। तो उसके अलावा blood safety, anti retroviral treatment programme, targeting intervention, ये सारी चीज़ें की जाती हैं। अब यहाँ पर कुछ कॉलेजेस और आ, के और हॉस्पिटल्स के नाम दिए हुए हैं, हम उन्हें आगे भी कवर करेंगे। जो इंपॉर्टेंट कॉलेजेस और डिग्री कॉलेजेस हैं मेडिकल से रिलेटेड, उनके नाम पूछ लिए जाते हैं, ये पूछ लिया जाता है वो कहाँ पर है, सो वो हम आगे कवर करेंगे। बेसिकली आपको ये जो पॉइंट्स दिए हुए हैं ए बी सी डी, इनके बारे में पता होना चाहिए, इनके नाम आपको पता होने चाहिए, तो इन्हें याद कर लेना, इन्हें लिख लेना। अब एक इम्पॉर्टेंट मेडिकल एजुकेशन और रिसर्च से रिलेटेड क्या प्रोग्राम चलाए जा रहे हैं, कौन कौन से कॉलेजेस हैं, जो मैंने अभी आपको बताया भी था कि जो इंपॉर्टेंट कॉलेजेस हैं उन्हें हम पढ़ेंगे। सो, इसके अंदर सिक्स मेडिकल और वन डेंटल कॉलेज आता है, ठीक है। ये गवर्नमेंट के हैं हमारे, और प्राइवेट सेक्टर में भी कुछ हैं हमारे, लेकिन हम गवर्नमेंट वाले पढ़ेंगे पहले क्योंकि गवर्नमेंट वालों पे क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। तो छः मेडिकल कॉलेज है और एक डेंटल कॉलेज है जो गवर्नमेंट के अंदर में काम करते हैं। कौन कौन से हैं हमारे छः medical college? Indira Gandhi medical college Shimla, ठीक है, Doctor Rajendra Prasad government medical college Tanda, ठीक है। Then government medical college Sirmaur, Pandit Jawaharlal Nehru government medical college Chamba, Shri Lal Bahadur Shastri government medical college Mandi, doctor Radha Krishna government medical college Hamirpur, और ये हमारा एक डेंटल कॉलेज है, एचपी गवर्नमेंट डेंटल कॉलेज, और ये कहाँ पे है? शिमला में है। मैंने जब ये वेलफेयर पॉलिसी में पढ़ाया था आपको तो मैंने कुछ ट्रिक्स बताए थे कि कैसे याद रखोगे आप इतने सारे नाम, ठीक है। तो इन्हें रिलेट कर लो। कैसे रिलेट करने को बोला था मैंने? ऐसे बोला था कि देखो जवाहरलाल नेहरू जी को क्या बोलते थे? चाचा बोलते थे, है ना, नेहरू चाचा बोलते थे। तो चंबा में भी चा आ रहा है और Jawaharlal Nehru government medical college वहाँ पे होगा। जैसे मैंने बोला था कि इंदिरा गांधी मेडिकल कॉलेज याद कर रहे हो तो ऐसे याद करो कि शिमला की इंदिरा, इस तरह से बना के याद कर सकते हो, ठीक है। तो आ, इसी तरह से आप अगर इन्हें रिलेट करोगे, ठीक है, तो आपको याद हो जाएंगे। जैसे मंडी के शास्त्री, इस तरह के एनेक्डोट्स और निमोनिक्स बनाओ और याद करो ताकि लंबे टाइम तक याद रहे और आप उन्हें भूले ना, ठीक है। क्वेश्चन किस तरह का आएगा? क्वेश्चन इस तरह आ सकता है कि at which of the following district doctor Rajendra Prasad government medical college is located. इन जगहों में से किस जगह पे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद मेडिकल कॉलेज है? तो आपको नीचे ऑप्शन दिए होंगे, आपको ठीक ऑप्शन लगाना होगा, तो आपको पता होना चाहिए कि कहाँ पर है, ठीक है। अब हम आगे बात करते हैं आयुष की, ठीक है। आयुष की फुल फॉर्म क्या है? Ayurveda, yoga, naturopathy and Unani, Siddha and homeopathy. AYUSH काफ़ी ज़्यादा अच्छा काम कर रहा है, हमारे पास एक मिनिस्ट्री भी है सेंट्रल लेवल पे आयुष की। सो, अब हम हिमाचल में बात करते हैं कि आयुष जो है वो स्टैब्लिश किया गया था 1984 में, ठीक है। Health care services are being provided to general public through AYUSH health infrastructure in the state, ठीक है। इस ऑब्जेक्टिव को मीट करने के लिए, यानी आयुष की जो सर्विसेज है वो हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर में प्रोवाइड की जाती हैं लोगों की हेल्थ केयर के लिए, और इसी चीज़ को, इस ऑब्जेक्टिव को इम्प्लीमेंट करने के लिए स्टेट आयुष हेल्थ पॉलिसी लेकर आए गए थे 2019 में, ठीक है। और एग्जैक्ट डेट क्या थी? 6 नवंबर 2019। Now this is important and you have to read this, you have to write this, क्योंकि क्वेश्चन आ सकता है when was the state AYUSH health policy launch, ठीक है। तो नीचे डिफरेंट डेट्स दी होंगी, आपको ये डेट पता होनी चाहिए, तो आप इस डेट को याद कर लेना कि स्टेट आयुष हेल्थ पॉलिसी कब लॉन्च हुई थी। साथ ही साथ आपको स्टेट आयुष हेल्थ पॉलिसी के बारे में भी पढ़ना है, रीड दिस वंस, एक बार इसको पढ़ लेना। अगर आप चाहते हो कि मैं इस पर एक सेशन लेकर आऊँ तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में बता भी सकते हो कि ma'am state AYUSH health policy 2019 को भी पढ़ा दीजिए, ठीक है। सो, आगे हम बात करते हैं कि कौन कौन से अचीवमेंट हुई है आयुष के अंडर में, कौन कौन सी चीज़ें हैं जो स्टेट ने अचीव की हैं। तो हम लोग जैसे कि मैंने बताया दिसंबर 2021 तक की बात करेंगे। पोषण अभियान के अंदर आयुष की अगर हम बात करते हैं तो ये किसका प्रोजेक्ट था? ये प्रिवेंशन ऑफ अनीमिया। अनीमिया क्या होता है? जब हीमोग्लोबिन की कमी हो जाती है, iron, I am really sorry, जब आयरन की कमी हो जाती है बॉडी के अंदर, वुमेन्स के अंदर ज़्यादा देखा जाता है, तो तब बोलते हैं कि अनीमिया हो जाता है। ये पोषण अभियान के अंदर, इसके अंदर तीन डेवलपमेंट ब्लॉक्स को कवर किया गया है, तीन डेवलपमेंट ब्लॉक्स बनाए गए जहाँ पे इस प्रोग्राम को इम्प्लीमेंट किया गया और वहाँ पर एट फोर टू विलेजेस और वन हंड्रेड एटीन पंचायत इसके अंदर आती है। विच इज़ फंडेड बाय, कौन फंड करता है इसको? Women and child development department. अब वो जो तीन डेवलपमेंट ब्लॉक है वो कौन कौन से हैं? बंगाना डिस्ट्रिक्ट ऊना में, तीसा चंबा में और भोरंज जो है हमारा वो हमीरपुर में है। आपको ये तीनों ही नाम याद करने हैं, ठीक है। सो, क्या याद करना आपको, कैसे रिलेट करना है? आयुष, आयुष की अचीवमेंट किसमें? पोषण अभियान में। पोषण अभियान इन तीन डेवलपमेंट ब्लॉक्स में लॉन्च है, किया गया है, तो आपको इन डेवलपमेंट ब्लॉक्स के नाम याद होने चाहिए। फिर आता है स्कूल अडॉप्शन प्रोग्राम। इस प्रोग्राम के अंदर आयुर्वेदिक मेडिकल ऑफिसर जो होता है वो स्कूल को विजिट करता है और एकेडमिक हेल्थ सेंटर को विजिट करता है और स्टूडेंट को अवेयर करते हैं कि जो हाइजीन है उसकी क्या इंपॉर्टेंस है। बेसिकली ये क्या है, एक अवेयरनेस प्रोग्राम है। ये एक अवेयरनेस प्रोग्राम है और इम्पॉर्टेंट कौन होता है यहाँ पे? आयुर्वेदिक मेडिकल ऑफिसर्स, ठीक है। ये जाके स्कूल्स में जाते हैं, नियर बाय हेल्थ सेंटर्स में जाते हैं और वहाँ पे अवेयरनेस क्रिएट करते हैं। फिर वीकली योगा दिवस बनाया जाता है। वीकली योगा दिवस जो है वो इतने हेल्थ सेंटर्स में हर फ्राइडे को मैनेज किया जाता है। तो what you need to remember is कि हर फ्राइडे को, किस दिन? हर फ्राइडे को, और कहाँ पे? ए एच सी यानी एकेडमिक हेल्थ सेंटर्स में, ठीक। आगे बात करते हैं जनमंच। सो, ये एक बहुत ही पॉपुलर प्रोग्राम है स्टेट गवर्नमेंट का, ठीक है, जिसके अंदर फ्री मेडिकल कैंप्स लगाए जाते हैं। आपने अपने आसपास भी देखा होगा, ठीक है, लगे नहीं रहते free medical camps, free checkup, ठीक है, तो वो गवर्नमेंट अपनी साइड से लगवाती है और उनके नाम क्या होता है, जनमंच होता है। तो जब भी अगर जनमंच आता है, अगर क्वेश्चन किस तरह आएगा, जनमंच पूछ लेंगे वो क्या होता है, सो आपको कंफ्यूज कर सकते हैं कि अवेयरनेस प्रोग्राम है, क्या प्रोग्राम है, तो आपको पता होना चाहिए कि ये कैंप्स होते हैं, ये फ्री मेडिकल कैंप्स होते हैं। So you have to focus on this कि ये फ्री मेडिकल कैंप्स होते हैं। फिर है टीबी मुक्ति हिमाचल अभियान। ये प्रोग्राम जो है ये अभी स्टेट में चल रहा है, आयुष विभाग के अंदर में काम करता है, two hundred one five coverage with health department होती है इसकी। तो बेसिकली सिंपल याद रखो कि कभी आप भूल जाओ कि टीबी मुक्त हिमाचल अभियान में आयुष भी आती है, ठीक है, ये आयुष से भी रिलेटेड है, तो इसलिए आपको ये याद रखना है, ठीक। Free Ayurvedic medicine to senior citizens, senior citizen को फ्री मेडिकल आयुर्वेदिक जो मेडिसिन होती है वो प्रोवाइड की जाएंगी। इसके अंदर ऑलरेडी इतनी सीनियर सिटीजन को बेनिफिट दिया जा चुका है, तो ये अचीवमेंट है। सो ये आयुष के अंदर ही आएगा तो ईजी है, आयुर्वेदिक से आप समझ जाओगे कि आयुष के अंदर आ रहा है। अब फार्मर्स और दूसरे जो लोग हैं उनको क्या बेनिफिट मिल रहा है, ठीक है, तो subsidy of thirty nine point three seven lakh release की गई थी one five two seven farmers cultivation for medical plants. यानी देखो जब आयुष है उसके अंदर जो दवाइयाँ बनती हैं वो प्लांट्स के डिफरेंट पार्ट को यूज़ करके बनते हैं। डिफरेंट डिफरेंट प्लांट्स होते हैं जिनकी मेडिसिनल क्वालिटीज़ होती हैं, जैसे तुलसी भी हो गई, नीम भी हो गया, अश्वगंधा हो गया। तो इन सारे प्लांट्स की खेती कराने भी ज़रूरी है। तो उसके लिए सब्सिडी दी जाती है, इंसेंटिव्स दिए जाते हैं फार्मर्स को कि आप इन प्लांट्स को उगाओ और आपको इतनी सब्सिडी मिलेगी, इतना बेनिफिट मिलेगा, इतनी इंसेंटिव्स मिलेंगे। ठीक है, ऑनलाइन लाइसेंसिंग देनी शुरू की है आयुर्वेदिक फार्मेसीज़ को, ताकि जो अब दवाइयाँ तो आ, के लिए जो रॉ मटेरियल चाहिए प्लांट का वो उसके लिए इंसेंटिव दे दिया। जब दवाइयाँ बन जाएंगी या दवाइयाँ बनाई जाएगी उसके लिए आयुर्वेदिक फार्मेसीज़ भी चाहिएंगी, ठीक है, और डिस्ट्रीब्यूशन के लिए भी आयुर्वेदिक फार्मेसीज चाहिएंगी, तो उसके लिए भी ऑनलाइन लाइसेंसिंग की स्टार्ट की गई है ताकि जो आ, जो डिले आता है वो डिले ना आए। ठीक है, registration of degree and diploma Ayurvedic board had been done online. अब जो रजिस्ट्रेशन है आयुर्वेदिक बोर्ड का डिग्री और डिप्लोमा लेने के लिए वो भी ऑनलाइन फैसिलिटी अवेलेबल है। ठीक है, अब हम बात करते हैं कुछ स्कीम की जो कोविड नाइन्टीन के दौरान चलाई गई थी और कुछ स्टेप जो कोविड नाइन्टीन के दौरान लिए गए थे। सो आयुष घर द्वार, ठीक है, ये स्कीम आपको क्या क्या याद रखना है, बस मैंने वही पॉइंट कवर करा दिया। सबसे पहले कब स्टार्ट हुई थी? फोर्टीन मई टू थाउजेंड ट्वेंटी वन को स्टार्ट हुई थी। किसने स्टार्ट किया था? Ayush department in association with, please do remember, ये भी याद रखना है कि कौन कौन स्टार्ट कर रहा है। तो आयुष स्टार्ट कर रहा है इसको किसके साथ? आर्ट ऑफ लिविंग के साथ मिलके, साथ ही साथ योग भारती फाउंडेशन, ये जो तीन हैं ये मिलके इस स्कीम को, इस प्रोग्राम को लेकर आए थे। क्यों था ये programme? Overcome physical and mental stress during of the COVID nineteen patient. देखो जब कोविड नाइन्टीन आया था तो फिजिकल uh, जो हेल्थ है वो तो ख़राब हुई थी, लेकिन काफ़ी सारे लोग एक अलग ही लेवल के मेंटल स्ट्रेस और टेंशन से गुजरे थे। ठीक है, सो उस चीज़ को ओवरकम करने के लिए, उनकी हेल्प करने के लिए काउंसलिंग सेशन चलाए जाते हैं इस प्रोग्राम के अंदर, और लोग जो काउंसलर्स होते हैं वो घर जाके लोगों की हेल्प करते हैं। जो इसमें किस पे फोकस किया गया? कोविड नाइन्टीन के पेशेंट्स पे, किस चीज़ को ओवरकम करने के लिए जो फिजिकल और मेंटल स्ट्रेस उसने उन्होंने फेस किया है। ठीक है, coming on to our next scheme that is सुरक्षा की युक्ति कोरोना से मुक्ति। ठीक है, वैसे बहुत अच्छा राइम कर रहा है। <laughs> ठीक है, कुडोस टू द गवर्नमेंट. अब ये स्टार्ट कब हुई थी? अक्टूबर ट्वेंटी ट्वेंटी में स्टार्ट हुई थी। पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव इसमें अवेयरनेस जनरेट करते हैं, किससे रिलेटेड? नाम से ही पता चल रहा है, कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड। ठीक है, कि कितने केसेस आ रहे हैं, किस तरह से आप प्रिवेंट कर सकते हो खुद को, कौन कौन से प्रोविजंस है जो आपको फॉलो करने हैं। ठीक है, और अगर कोई बीमार है तो क्या तरीका है, क्या प्रोसेस है ठीक करने का। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें, टेस्टिंग कितनी हो चुकी है, इसके अंदर आपको क्या याद रखना है कि पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव्स करते हैं अवेयरनेस जनरेशन का काम, और किस दिन कब लॉन्च हुई थी इसके। ठीक है, coming on to our next scheme, अच्छा ये वही थी, ओके सो नेक्स्ट स्कीम की बात करते हैं। अब एक मैंने जब एजुकेशन पढ़ाया था तब बताया था कि आ, पहली बार Economic Survey में एक इंपॉर्टेंट फीचर दिया हुआ है, दैट इज़ हमारा एजुकेशन सैटेलाइट अकाउंट दिया था। ऐसे ही हेल्थ सेक्टर में भी इन्होंने हेल्थ सैटेलाइट अकाउंट दिया है। ये अकाउंट क्या करता है, बेसिकली एक फ्रेमवर्क है।
ये एक फ्रेमवर्क है जिसके अंदर आपको हेल्थ से रिलेटेड सारा डेटा मिल जाएगा। गवर्नमेंट के लिए इजी हो जाएगा, सारा डेटा एक जगह पे कलेक्ट होगा। साथ ही साथ हेल्थ के ऊपर कितना एक्सपेंडिचर जा रहा है, किस सेक्टर में से कितना एक्सपेंडिचर जा रहा है, प्राइवेट में कितना है, पब्लिक में कितना है, ये सब कुछ एक जगह पे मिल जाएगा। Economic Survey में एक कोट दिया हुआ है, उस कोट को आप अपनी मेन्स आंसर राइटिंग में यूज़ कर सकते हो। और देखो, अगर आप Economic Survey में दिया हुआ कोट यूज़ करते हो, उसका बेनिफिट क्या होगा कि एग्जामिनर को ये भी पता चल रहा है कि आपने Economic Survey बहुत अच्छे से पढ़ा है, ठीक है। सो एक कोट है पीटर डर्कर का, बहुत अच्छा है, the ultimate resource in economic development is people, it is people not capital और raw material that develop an economy. क्या बोल रहे हैं ये यहाँ पे, ये ह्यूमन रिसोर्स की बात कर रहे हैं बेसिकली, ठीक है। क्या कह रहे हैं कि जो इकोनॉमिक डेवलपमेंट है उसके अल्टीमेट रिसोर्स, अल्टीमेट चीज़ जिससे आप इकोनॉमिक डेवलपमेंट कर सकते हो किसी भी कंट्री की, वो लोग हैं, वहाँ के पीपल हैं, ना कि कैपिटल है, पैसा हो सकता है या रॉ मटेरियल नहीं हो सकता है। बेसिकली लोग ही हैं जो इकोनॉमिक डेवलपमेंट लेके आते हैं किसी भी कंट्री के अंदर। तो यहाँ पे ह्यूमन रिसोर्स की डेवलपमेंट की बात कर रही है। यहाँ पे आप, आप ये पूछोगे कि मैम ये हेल्थ और से कैसे रिलेटेड है, ये बेसिकली हेल्थ नहीं है, सिर्फ हेल्थ और एजुकेशन सबसे रिलेटेड है। कि मैंने अभी स्टार्टिंग में ही आपको बताया था कि जब बेटर हेल्थ होगी, बेटर एजुकेशन होगी लोगों के पास, तो वो ज़्यादा काम कर पाएंगे, अपना जो टैलेंट है, ठीक है, उसको फुलफिल कर पाएंगे, उसको फुली हंड्रेड परसेंट अचीव कर पाएंगे अगर वो हेल्दी है और एजुकेटेड पॉपुलेशन है। तो यहाँ क्या हो रहा है, हेल्थ और एजुकेशन देके हम ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट कर रहे हैं, ह्यूमंस का जो रिसोर्स है, जो लोगों एज अ रिसोर्स है, उनको डेवलप कर रहे हैं और वो ही कंट्री की डेवलपमेंट में हेल्प करते हैं। चलो अब हम बात करते हैं हमारे हेल्थ अकाउंट की। तो हेल्थ सैटेलाइट अकाउंट क्या है, एक फ्रेमवर्क है जो कि किस पे बेस्ड है। Now this is important, किस पे बेस्ड है, system of health account S H A two thousand eleven. Do write this, इसको लिख लो, ठीक है। सिस्टम ऑफ हेल्थ अकाउंट्स 2011 पे बेस्ड है। क्या प्रोवाइड करता है, क्लासिफिकेशन स्टैंडर्ड प्रोवाइड करता है, किस तरह से क्लासिफाई कर सकते हैं हेल्थ एक्सपेंडिचर को अकॉर्डिंग टू तीन चीज़ें, तीन चीज़ें बताई हैं, कंजप्शन, प्रोविजंस एंड फाइनेंसिंग, ठीक है। कंजप्शन कितना है, प्रोविजन कितने दिए हुए हैं और फाइनेंसिंग कैसे हो रही है, इससे आप हेल्थ एक्सपेंडिचर को क्लासीफाई करते हो। ये एक फ्रेमवर्क है जो इसे क्लासीफाई करने में हेल्प करता है। अगर स्पेसिफिकली बात करें तो इसके अंदर एच एस ए के अंदर जो है वो हेल्थ एक्सपेंडिचर पब्लिक प्राइवेट की बात करते हैं, फोर डिफरेंट क्लासिफिकेशन में डिवाइड किया गया है। हमने ऊपर देखा कि तीन प्रोविजन तीन बेसिस पे करता है, लेकिन फोर कैटेगरी है जिनके अंदर क्लासीफाई किया जा सकता है। पहली है सोर्स ऑफ फाइनेंस, दूसरी फाइनेंसिंग स्कीम, तीसरी हेल्थ केयर फंक्शंस एंड चौथी providers of health care facilities. आपको यहाँ याद कर रखना है पहली चीज़ ये।
किसके ऊपर बेस्ड है? एस एच ए 2011 के ऊपर बेस्ड है हमारा एच एस ए, ठीक है। उसके अलावा कौन कौन से चार डिफरेंट क्लासिफिकेशन है, हम ये याद रखना है। This is the second thing that you need to remember. मैं इंपॉर्टेंस के अकॉर्डिंग ही बता रही हूँ। उसके अलावा अगर आपको ये चार नाम नहीं देखने को मिल रहे हैं क्वेश्चन में, अगर क्वेश्चन आया और उनके अंदर आपको ये चार नाम नहीं देखने को मिल रहे हैं, तो और कुछ और दिया हुआ है कि स्टैंडर्ड ऑफ क्लासिफिकेशन क्या होना चाहिए हेल्थ एक्सपेंडिचर का, तो फिर आपको ये तीन नाम पता होने चाहिए। ईजी भी हैं, these are not that difficult to learn, consumption, provision and financing, ठीक है। सो ये तीन, तो ये हमारे तीन पॉइंट है जो आपको यहाँ पे याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, अब कुछ की हाईलाइट्स देखते हैं जो यहाँ पे हेल्थ आना था। ओके, दिस इज हेल्थ, जो हेल्थ सैटेलाइट अकाउंट में दिया हुआ है, ठीक है। सबसे पहले हम बात करते हैं कि टोटल हेल्थ एक्सपेंडिचर कितना है, पब्लिक, प्राइवेट और करंट और कैपिटल, ठीक है। अब जो पब्लिक प्राइवेट की तो आपको समझ में आएगा, करंट कैपिटल का मतलब ये हो जाएगा कि जो हमारा हम लोग इन पैसे दे के जो हो रहा है, ठीक है, जो कैश इन्वॉल्वमेंट है फाइनेंसिंग गवर्नमेंट की साइड से कितना आ रहा है, कैपिटल में कितना इन्वेस्ट कर रहे हैं, मतलब इंफ्रास्ट्रक्चर हेल्थ का कितना डेवलप कर रहे हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं वहाँ भी एक्सपेंडिचर जा रहा है, वही हेल्थ फैसिलिटीज़ को बढ़ा रहा है। तो टोटल कितना है वो four three five one point nine zero crore है, ये हमारे हमें दिया हुआ है। Public health insurance expenditure is two point four percent of total health expenditure. जो हमारा टोटल हेल्थ एक्सपेंडिचर है उसका 2.4% पार्ट जो है वो हमारा हेल्थ इंश्योरेंस पे जाता है, पब्लिक हेल्थ इंश्योरेंस पे जाता है बेसिकली। अगर हम बात करें कि पब्लिक एक्सपेंडिचर ऑन आयुष और T C M traditional complementary and alternative medicine पे कितना टोटल, जो हमारा टोटल पब्लिक एक्सपेंडिचर है, यानी पब्लिक इसकी बात कर रहे हैं, यानी हेल्थ में भी जो पब्लिक एक्सपेंडिचर है, जो गवर्नमेंट खर्चा करती है हेल्थ के ऊपर, उसमें से 8.90% जो है वो हमारा आयुष और अल्टरनेटिव मेडिसिन पे जाता है, ठीक है। ये सब आपको याद रखना है, सब कुछ याद करना है आपको, क्योंकि इस पे क्वेश्चन आ जाएगा। और ज़रूरी नहीं है कि एकदम से अभी याद होना चाहिए कि आज पढ़ा और मुझे आज ही सब कुछ याद करना है। Re read it, read it three times, four times, five times, अपने आप याद हो जाएगा, ठीक है। एग्जाम तक 4 से 5 बार पढ़ लो, याद हो जाएगा। इस सब प्रोसेस धीरे धीरे आराम से चलते हुए हमें सब कुछ याद करते हुए चलना है। अभी सिर्फ एक बेसिक कंसेप्शन क्लियर क्लैरिफिकेशन के लिए कि कंसेप्ट क्लियर हो जाए उसके लिए रीडिंग कर लेना, ठीक है। और जो चीज़ याद हो सकती है वो याद कर लेना। स्टेट गवर्नमेंट का शेयर कितना है, 29.3% है, और यूनियन गवर्नमेंट जो है वो 8.2% स्पेंड करती है through various grants and scheme. तो ये आपको याद रखना है स्टेट और गवर्नमेंट का कितना परसेंटेज है, कितना शेयर है। प्रिवेंटिव केयर जो है, यानी किसी डिसीज़ को ना होने के लिए प्रिवेंटिव केयर की स्कीम्स भी लगा लेकर आई जाती हैं कि डिसीज़ हो ही ना, ठीक है। उसके ऊपर 5.8% टोटल हेल्थ एक्सपेंडिचर का एक्सपेंड किया जाता है, ठीक है। आई होप क्लियर होगा। अब हम बात करते हैं एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ जो दी हुई है वो है स्टेट हेल्थ इंडेक्स। इसका टाइटल क्या है, Healthy state progressive India. तो first thing that you need to learn, important जहाँ मैंने लिखा हुआ है वो इंपॉर्टेंट है, उन्हें आपको बहुत अच्छे से पढ़ना है और स्टेट हेल्थ इंडेक्स इंपॉर्टेंट है। अब कौन लॉन्च करता है और क्या दिया हुआ है, ठीक है। सो नीति आयोग इसे रिलीज करता है और ये फोर्थ एडिशन है, यानी चौथा एडिशन लॉन्च किया गया है स्टेट हेल्थ इंडेक्स का। इसके अंदर टेक्निकल असिस्टेंट जो है वो वर्ल्ड बैंक प्रोवाइड करता है और किसके साथ नीति आयोग कंसल्ट करके इसे लॉन्च करता है, ministry of health and family welfare, ठीक है। दोनों ही आपको याद रखने हैं। सो आपको ये याद रखना है नीति आयोग करता है। तीसरा ये याद रखना है कि टेक्निकल असिस्टेंस कौन दे रहा है, वर्ल्ड बैंक दे रहा है। कंसल्टेशन का जो प्रोसेस है वो कौन करता है, ministry of health and family welfare करती है। किसके ऊपर बेस्ड है, ट्वेंटी फोर इंडिकेटर्स पे बेस्ड है। ये आपका फोर्थ पॉइंट हो जाएगा और ये आपको याद रखना है। For larger state grouped under the domain of, और ट्वेंटी फोर इंडिकेटर्स है जिनको uh, इन चार डोमेन्स के अंदर अलग अलग क्लासीफाई कर दिया गया है। जो डोमेन हमारे मेजर लार्जर डोमेन जो है ग्रुपिंग वो है कौन सी है, health outcome, governance and information and key inputs and processes, ठीक है। सो तीन है बेसिकली, एक ये हो गई गवर्नेंस एंड इंफॉर्मेशन हो गई and then key inputs and processes हो गई। इन तीन में इन हमारे चौदह इंडिकेटर्स को डिवाइड किया गया है। अगर हम रैंकिंग की बात करते हैं तो ताकि कंपैरिजन सही हो सके कि देखो कि कुछ स्टेट छोटी हैं रिसोर्सेज कम है, कुछ बड़ी हैं रिसोर्सेज ज़्यादा है उन पर, तो इसलिए उनका कंपैरिजन नहीं किया जा सकता है। तो डिवाइड कर दी गई है कि उन्नीस स्टेट्स को लार्जर स्टेट में डाला गया है, आठ स्टेट्स को स्मॉलर स्टेट में और हमारी सात यूनियन टेरिटरीज है ही, ठीक है, इसके अंदर इन्हें डाला गया है। अब हम आगे बात करते हैं इसकी रिजल्ट्स की। तो Himachal Pradesh हमारे लिए Himachal Pradesh इंपॉर्टेंट, तो हम Himachal Pradesh की रैंकिंग देखेंगे कि हमारी जो हिमाचल की रैंकिंग है वो सेवेंथ आई है नाइनटीन लार्जर स्टेट कैटेगरी में। ओवरऑल रेफरेंस ईयर जो है इंडेक्स का वो हमारा नाइनटीन ट्वेंटी है और जो स्कोर आया है वो sixty three point one seven आया है। तो आपको याद क्या रखना है, आपको याद रखना है पहली चीज़ हिमाचल जो है वो लार्जर स्टेट की कैटेगरी में आती है, दूसरी चीज़ सेवेंथ रैंक आई है, स्कोर इतना आया है। यहाँ पे नेगेटिव इंक्रीमेंटल चेंज देखने को मिला है, यानी जो पिछला हमारा स्टेट हेल्थ इंडेक्स था उसमें बेटर परफॉर्म किया था एज कंपेयर टू अभी के। कितना नेगेटिव इंक्रीमेंटल स्कोर है, 0.06 का नेगेटिव इंक्रीमेंटल स्कोर है, यानी नेगेटिव में गए हैं, स्कोर बढ़ा नहीं है, घटा है पिछले वाले हेल्थ इंडेक्स से। ओवरऑल परफॉर्मेंस में Himachal Pradesh जो है वो अचीवर की कैटेगरी में आया है। यहाँ पे अलग अलग है, रनर्स, ठीक है, फ्रंट रनर्स, अचीवर्स और इस तरह की कैटेगरी है। तो हिमाचल की हमें याद रखनी है, हिमाचल जो है वो अचीवर की कैटेगरी में फॉल करता है, but in the category of not improved state also, यानी किस उन स्टेट में भी आता है, उस कैटेगरी में भी आता है जिन स्टेट ने इम्प्रूव नहीं किया है। अब ऐसा क्यों हो रहा है, यहाँ पे एम्बिग्यूटी क्या है, मैं आपको समझाती हूँ कि देखो जो हिमाचल का स्कोर है ओवरऑल वो बाकी स्टेट से अच्छा है, तभी तो सेवेंथ रैंक आई हो नाइनटीन स्टेट्स में, ठीक है। ओवरऑल बाकी स्टेट से अच्छा है, लेकिन वो खुद की परफॉर्मेंस जो उसकी पिछली बार थी उससे कम कम परफॉर्म किया, उससे अच्छा परफॉर्म नहीं किया है। तो ग्रोथ जो है हिमाचल की खुद के कंपैरिजन में अगर हम बात करते हैं स्टेट हेल्थ में वो कम हुई है, लेकिन बाकी स्टेट से अभी भी अच्छी है।
आई होप क्लियर हो गया होगा। अब हम आते हैं अपने दूसरे इंपॉर्टेंट टॉपिक पे, सेक्टर पे, जो कि है सोशल वेलफेयर प्रोग्राम। तो ये कुछ स्कीम है, सोशल सिक्योरिटी पेंशन स्कीम है जो स्टेट ने चलाई हुई है। पहली है हमारी ओल्ड एज पेंशन, ये आपको पता होनी चाहिए, अमाउंट भी पता होना चाहिए, कितने से कितने लोग एलिजिबल है वो भी होना चाहिए। तो 60 से लेके 69 ईयर के जो हमारे ओल्ड एज के लोग हैं उन वो एप्लीकेबल हैं जिनकी एनुअल इनकम है वो पैंतीस हज़ार से कम होती है। 70 ईयर और अबव जो है वो भी एप्लीकेबल है, उनके लिए कोई इनकम का क्राइटेरिया नहीं है। इसके अंदर इतना अमाउंट जो है वो स्पेंड कर दिया गया है, ठीक है, ऑलरेडी, और बजटरी प्रोविजन जो था वो इतने पेंशनर्स के टारगेट करते हुए था। तो आपको याद क्या रखना है, आपको ये याद रखना है, this is you need to remember कितने कौन कौन एलिजिबल है। अमाउंट कितना जाता है, 850 दिया जाता है इस एज ग्रुप को और 1500 दिया जाता है इस एज ग्रुप को, ये याद रख लोगे, ईजी है। दूसरा आती है हमारी special ability relief allowance, who are having 40% of special ability earns less than 35,000 per annum, यानी 40% जो है एटलीस्ट स्पेशल एबिलिटी होनी चाहिए और 35,000 से उनकी इनकम कम होनी चाहिए, उन्हें इतने अमाउंट की सब्सिडी मिलेगी, ठीक है, उतने पैसे मिलेंगे, ग्रांट मिलेगी। और those having special ability above 70%, यानी जिनकी 70% से ऊपर की स्पेशल एबिलिटी उन्हें 1500 रुपये मिलेंगे। ये आपको याद रखना है, ये क्लियर होगा। नीचे डेटा हुआ दिया हुआ है कि कितना टारगेटेड था, कितने उन्होंने अचीव कर लिया है। नेक्स्ट है हमारा विडो डेजर्टेड एकल नारी पेंशन, ठीक है, तो किसके लिए है, जो फीमेल जिनकी 45 ईयर से ज़्यादा एज है और उनकी इनकम 35,000 पर सालाना कम है, ठीक, पैंतीस हज़ार साल से कम होगी। दूसरी चीज़ सेवेंटी ईयर और अबव के लिए भी है, वहाँ पे इनकम क्राइटेरिया नहीं है, यहाँ पे हज़ार रुपये मिलेंगे और यहाँ इस कैटेगरी को पंद्रह सौ रुपये मिलेंगे, ये भी क्लियर हो जाएगा। फिर rehabilitation allowances for to lepers, ठीक है, जो लीपर्स होते हैं जिन्हें लेप्रोसी से जो डिफेक्ट इफेक्टेड है लोग, ठीक है, उनके लिए up to sixty nine years irrespective of their age and annual income, ठीक है, 69 तक होनी चाहिए पेशेंट की एज, और उसमें एज कितनी एग्जैक्ट वो कोई क्राइटेरिया नहीं है, एनुअल इनकम का कोई क्राइटेरिया नहीं है। और जो पेशेंट जिनकी एज जो है वो 70 साल से ऊपर है, अब रिस्पेक्टिव एज और इनकम का क्राइटेरिया नहीं है, उन्हें कितना अमाउंट मिलेगा, इन्हें मिलेगा 850 और इन्हें मिलेगा 1500 रुपये का। Coming on to our next, that is transgender pension. ये इंपॉर्टेंट है बिकॉज बहुत ही कम स्टेट है जो ट्रांसजेंडर पेंशन प्रोवाइड कराती हैं, ठीक है। इसके अंदर अप टू 69 ईयर्स की एज के लिए इसमें पेंशन दी जाएगी और वो होगी एटी फाइव एट फिफ्टी यानी 850 रुपये, और 70 साल से ऊपर जिनकी उम्र है उनको मिलेंगे 1500 रुपये। फिर हमारी नेक्स्ट स्कीम है Indira Gandhi national old age pension. Old age pension है ये भी एक, जिसके अंदर 60 ईयर्स होनी चाहिए पर्सन की एज और अबव, ठीक है। साथ ही साथ वो बीपीएल फैमिली से यानी बिलो पॉवर्टी लाइन हाउस से बिलोंग करता हो, उन्हें 850 रुपये मिलेंगे और 70 साल से ऊपर के जो लोग होंगे उनको मिलेंगे 1500 रुपये।
ठीक है। Coming on to our next scheme that is Indira Gandhi national widow pension. अब वो ओल्ड एज के लिए थी, ये विडो के लिए है। विडो में क्या हो जाएगा, जिन एज ग्रुप कितना 40 से 79 बीपीएल फैमिली से बिलोंग करते हैं उनको 1200 रुपये मिलेंगे। ये आपको यही याद रखना है कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, कौन से लोग एलिजिबल हैं और साथ में कितने पैसे दिए जा रहे हैं। फिर Indira Gandhi national specially able, so पहले ओल्ड एज हो गई, फिर विडो आ गई, अब है स्पेशली एबल लोग, ठीक है। To the specially able person above 18 to 79 year, यानी 18 से 79 ईयर के बीच के लोग, और 80% स्पेशल एबिलिटी होनी चाहिए, ये भी याद रखना है, और बीपीएल फैमिली से बिलोंग करते हैं उनको 1500 रुपये की पेंशन मिलेगी। अब आते हैं वेरियस स्कीम जो स्टेट ने अभी तक तो ये पेंशन स्कीम थी, अब बहुत सारे अलग अलग प्रोग्राम स्कीम है जो किसकी स्पेसिफिकली वेलफेयर के लिए चलाई गई हैं, S C S T O B C and minorities. जो पहली है वो है award for inter caste marriage, यानी अगर आप इंटर कास्ट मैरिज करते हो तो आपको अवार्ड पैसे मिलेंगे, और ये इसलिए है ताकि जो कास्ट इनइक्वालिटीज़ है उनको सोसाइटी के अंदर कम किया जा सके। Fifty thousand is being given for inter caste marriage, यानी पचास हज़ार रुपये दिए जाते हैं अगर इंटर कास्ट मैरिज करता है कोई, ठीक है। स्वर्ण जयंती आश्रय योजना हाउसिंग सब्सिडी, यानी हाउसिंग सब्सिडी दी गई है। कौन कौन सी कैटेगरी को अवेलेबल है ये, S C S T O B C are given subsidy of one lakh fifty thousand per family, यानी हर फैमिली को इतनी सब्सिडी मिलेगी हाउस कंस्ट्रक्शन के लिए जिनकी एनुअल इनकम पैंतीस हज़ार रुपये से कम है। सिंपल सी uh, बात है कि देखो हाउसिंग होनी बहुत ज़रूरी है क्योंकि बेसिक नीड में आती है हाउसिंग, और ऐसे लोग जिनकी इनकम कम है वो घर नहीं बना पाते हैं, तो गवर्नमेंट उन्हें एक लाख पचास हज़ार की सब्सिडी देगी पर फैमिली की, ताकि वो अपना घर बना सके। क्राइटेरिया क्या है कि एस सी एस टी और ओ बी सी से आप बिलोंग करते हो, आपकी जो एनुअल इनकम है, सालाना सैलरी है, इनकम है, वो पैंतीस हज़ार से कम हो, ठीक है। नेक्स्ट हमारी स्कीम है training and proficiency in computer application and allied activities. जो कैंडिडेट्स किस किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, S C S T O B C B P L minority specially able single women widow और those whose annual income is less than two lakh, ठीक है, उनको one thousand three hundred fifty per month और पंद्रह सौ स्पेशली एबल को प्रोवाइड करेगी गवर्नमेंट। ट्रेनिंग के लिए पैसा दिया जाएगा ताकि कंप्यूटर एप्लीकेशन में, देखो डिजिटलाइजेशन बढ़ रहा है और कंप्यूटर एप्लीकेशन आनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, आगे आगे चल के विदाउट कंप्यूटर काम नहीं चलेगा, इसलिए इसमें ट्रेनिंग दे रही है गवर्नमेंट, स्किल इंप्रूवमेंट की काम कर रही है। ये जो है ये six month placement is provided by organisation और टू गेन प्रोफिशिएंसी, यानी छः महीने की ट्रेनिंग होगी ये। इस पीरियड के दौरान पंद्रह सौ रुपये पर मंथ पर कैट पर कैंडिडेट प्रोवाइड किए जाएंगे और अठारह सौ रुपये मिलेंगे स्पेशली एबल स्टूडेंट को, ठीक है।
और दूसरी चीज़ ये जो है ड्यूरिंग दी ईयर 2021 इसका बजटरी प्रोविजन जो था वो 4.60 करोड़ था। आई होप क्लियर होगा। Coming on to our next scheme that is follow up programme, ठीक है। S C S T O B C ये हमारी कैटेगरी होगी, जिनकी इनकम पैंतीस हज़ार रुपये से कम है सालाना, उनको तेरह सौ रुपये दिए जाएंगे ताकि वो टूल्स परचेज कर सके। किसके लिए? कारपेंट्री, वीविंग, लेदर वर्क के लिए, यानी ये जो हमारा काम होता है हैंडीक्राफ्ट वाला काम है, हथकारी का काम है, उसके लिए। और अट्ठारह सौ रुपये दिए जाएंगे for purchase of sewing machine, यानी सिलाई मशीन के लिए। सो बेसिकली स्किल डेवलपमेंट की काम कर रही है और इन लोगों को रोज़गार मिल सके। S T S C O B C minority category से जो लोग बिलोंग करते हैं उनको रोज़गार मिल सके। तो इसके इसमें कैटेगरी याद रखना एस सी एस टी और ओ बी सी वाले लोग, ठीक। Compensation to victims of atrocities on schedule caste schedule tribe prevention atrocities act 1989, ठीक है। अब ये कंपनसेशन देने की बात की है, जो हमारा एक्ट है जिसके अंदर एस सी एस टी के साथ कोई एट्रोसिटी होती है तो उनको प्रिवेंट और जो विक्टिम्स हैं ऐसी एट्रोसिटीज़ के जिनके साथ ऐसा व्यवहार किया गया है उनको रिलीफ प्रोवाइड किया जाएगा। 85,000 से लेकर 8.25 लाख करोड़ तक के विक्टिम्स को जो ग्रांट है वो प्रोवाइड की जाएगी। Assistant to civil service coaching, अब सिविल सर्विस कोचिंग आप भी कर ही रहे हो ना, सर्विस सिविल सर्विसेज हो भले वो स्टेट की है या सेंटर की है, प्रिपेयर कर रहे हो तो जो अप्लाई कर सकता है वो अप्लाई कर लेना इस प्रोग्राम के अंदर। वन टाइम फाइनेंशियल असिस्टेंट मिलेगा तीस हज़ार रुपये का। बोनाफाइड हिमाचलीज होने चाहिए, नहीं बाहर के लोग एप्लीकेबल नहीं है। और जिन्होंने प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन क्वालिफाई किया हुआ है सिविल्स का, यानी प्री क्लियर होना चाहिए, ऐसे ही नहीं मिलेगा कि हाँ मुझे कोचिंग लेना है और मुझे पैसे दे दो तीस हज़ार रुपये, तब मिलेगा जब आपने प्री क्वालिफाई कर लिया और यानी यहाँ पे स्टेट को लग रहा है कि आप एक अच्छे कैंडिडेट हो, आप अचीव कर सकते हो, तो वो आपको तीस हज़ार रुपये देगी, और लेकिन आप हिमाचली हो तभी, ठीक है। आई होप क्लियर होगा और इसे तो पक्का याद कर लेना। उसके बाद है स्पेशली एबल स्कॉलरशिप। स्पेशली लोग जो एबल लोग हैं उनके लिए स्कॉलरशिप। स्पेशल एबिलिटी कौन सी होनी चाहिए, सारी कैटेगरी आती है इसमें, लेकिन स्पेशल एबिलिटी होनी चाहिए फोर्टी परसेंट की कम से कम, ठीक है। इसके अंदर सिक्स ट्वेंटी फाइव से लेके three thousand seven fifty per month दिया जाएगा डे स्कॉलर्स को, और one thousand eight hundred seventy five से लेके फाइव थाउजेंड दिया जाएगा जो हमारे हॉस्टलर्स होते हैं उनको, ठीक है। फॉर बोर्डर्स या फिर हॉस्टलर दोनों बोलते हैं, यानी जो हॉस्टल्स या बोर्डर अंदर रहते हैं स्कूल्स के अंदर ही, उनके लिए है ये। साथ ही साथ ये जो अमाउंट है ये वैरी करेगा कि कितनी डिसेबिलिटी या स्पेशल एबिलिटी है, ठीक है। Marriage grant to individual marrying specially able person, यानी जो लोग स्पेशली एबल लोगों से शादी करेंगे उनको भी मैरिज शादी करने के बाद ग्रांट दी जाएगी, और वो कितनी होगी, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड होगी फॉर अगर आप जिससे शादी कर रहे हो उसकी जो स्पेशल एबिलिटी है फोर्टी टू सिक्सटी नाइन परसेंट है। अगर अबव सेवेंटी परसेंट वाले से करते हो तो पचास हज़ार रुपये बेनिफिट मिलेगा। Awareness generation and orientation programme.
तो बहुत सारे ऐसे एनजीओज हैं, ठीक है, जो काम करते हैं, तो गवर्नमेंट से हेल्प लेते हैं कि कुछ पैसा हमें दे दीजिए, हम इस सेक्टर में अवेयरनेस जनरेट करना चाहते हैं या लोगों की हेल्प करना चाहते हैं, कैंप्स लगाने चाहते हैं, हेल्थ कैंप, तो उसके लिए बजट का जो प्रोविज़न है वो सेवन लाख रुपीज़ है। आपको यही याद करना है, ठीक है। आगे आता है institution of children with special need, ठीक है। तो दो इंस्टीट्यूशंस बनाए गए हैं, दाहली और सुंदर नगर में, ठीक है। आपको ये नाम पता होने चाहिए किसके लिए है, providing education and vocational rehabilitation, किस कैटेगरी के लिए, विजुअली और हेयरिंग इम्पेयरमेंट है जिन बच्चों के अंदर, यानी जो देख नहीं सकते या सुन नहीं सकते हैं ढंग से, उनके लिए दो इंस्टीट्यूट बनाए गए हैं जहाँ पे उनको ट्रेनिंग दी जाएगी एजुकेशन की और वोकेशन के काम करने की। कहाँ पे ये, धली और सुंदरनगर, आपको ये नाम पता होनी चाहिए। इसके अंदर बजटरी प्रोविजन है वो आप छोड़ सकते हो। जो ग्रांट है स्टेट गवर्नमेंट ये किसके अंडर में दे रही है, Atmanirbhar skilled employ employer mapping scheme के अंदर, असीम, ठीक है। तो आपको ये भी पता होना चाहिए किस किस स्कीम के अंदर में आ रही है। और फ्री बोर्डिंग और लॉजिंग और मेडिकल फैसिलिटीज़ भी दी जाएगी 158 इनमेट्स ऑफ डिफरेंट आश्रम्स, ठीक है। और कितने पैसे मिलेंगे, 5,500 पर इनमेट पर मंथ पैसे भी मिलेंगे, यानी मेडिकल फैसिलिटीज़ और रहने की फैसिलिटी भी दी जाएगी और ग्रांट भी दी जाएगी, स्कॉलरशिप भी दी जाएगी 5,500 रुपये की। स्पेशली एबिलिटी रिहैबिलिटेशन सेंटर्स बनाए गए हैं, दो स्पेशली एबल रिहैबिलिटेशन सेंटर्स है। रिहैबिलिटेशन का मतलब होता है कि अगर कोई मेन स्ट्रीम सोसाइटी से बाहर चला गया है या उनके पास कोई काम नहीं है, स्किल नहीं है, तो उनको वापस लेके आया जा सके, इंक्लूजन किया जा सके उनको सोसाइटी में और उन्हें चीज़ें सिखाई जा सके जहाँ पे वो लैक करते हैं। तो ऐसे ही दो सेंटर बनाए गए हैं, वो कहाँ कहाँ पे, हमीरपुर में और धर्मशाला में, आपको ये नाम भी पता होना चाहिए। उसके बाद आता है ड्यूरिंग द ईयर 2000 इतने जो पैसे हैं वो खर्च प्रोवाइड करा कराए जा चुके हैं स्कीम के अंदर में। Half way homes from rehabilitation of mentally ill, यानी अब मेंटली इल जो है वो बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव एक कैटेगरी है लोगों की, और इनकी जो अभी तक ना ज़्यादा काम नहीं होता था इस कैटेगरी के लोगों के लिए, इन लोगों के लिए जो मेंटली इल है या परेशान है। अब धीरे धीरे गवर्नमेंट जो है वो अवेयर हो रही है और इसके लिए काम कर रही है। टू हाफ वे होम्स बनाए गए हैं, स्टेट ने फिनांस किया गया है, बजटरी प्रोविज़न इतना दिया गया है। बेसिकली ये आ, घर के पास में सेंटर्स बनाए जाते हैं जहाँ पर इन लोगों को रखा जा सकता है, उनकी देखभाल की जा सकती है, ठीक है। अब इम्पॉर्टेंट स्कीम्स जो हैं वो इनसे अलग दी हुई है, वो है वुमेन स्टेट होम मसोबरा, ठीक है। सबसे पहले आपको नाम पता होना चाहिए कहाँ पर है, मसोबरा में है। ये एक वुमेन स्टेट होम है। स्टेट होम मतलब जहाँ पे वो रह सकती हैं। जैसे अब ये किन के लिए होता है वो हम पढ़ लेते हैं।
बेसिकली जो वुमेन है, ठीक है, Uh, कैसी यंग गर्ल्स, विडोज हो सकती है, डिजर्टेड यानी जिन्हें छोड़कर चली गई है उनकी फैमिली, डिस्ट्रीब्यूटेड जिन्हें फैमिली से बाहर निकाल दिया गया है, या फिर वो वुमेन जो कि मॉरल डेंजर में है, कहीं पर किसी uh, खतरे में है, जिन जो लोग वो यहाँ पर आकर रह सकते हैं, उन्हें क्या प्रोवाइड किया जाता है, फ्री शेल्टर दिया जाता है, फूड, क्लोथिंग, एजुकेशन, हेल्थ और मेडिसिन, काउंसलिंग और वोकेशनल ट्रेनिंग भी दी जाती है। हाँ, आपको ये सारी चीज़ें याद करनी है। हाँ, आपको ये भी याद करना है कि कौन कौन रह सकता है, कौन कौन एलिजिबल है। जब वो स्टेट होम छोड़कर जाएंगी तो ताकि वो अपना काम शुरू कर सके, कोई नई ज़िंदगी शुरू कर सके, उसके लिए उन्हें पच्चीस हज़ार रुपये पर वुमेन दी जाएगी। इन केस ऑफ मैरिज अगर वो शादी करना चाहती हैं तो उसमें भी उनको फाइनेंशियल असिस्टेंट दिया जाएगा फिफ्टी वन थाउजेंड का। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़रूरी भी है। मैंने अपनी वेलफेयर पॉलिसी फॉर वुमेन में भी ये कवर किया था, आप इसे अच्छे से याद करना। नेक्स्ट आता है वन स्टॉप सेंटर। ये एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है, पहली चीज़। आगे इसका ऑब्जेक्टिव क्या है? इसका ऑब्जेक्टिव है to provide integrated support provide करेगा असिस्टेंट टू वुमेन, ठीक है, ये भी वुमेन से रिलेटेड है। किससे इफेक्टेड हो, वायलेंस से हो, इन बोथ प्राइवेट और पब्लिक स्पेसेस, यानी भले प्राइवेट में या पब्लिक स्पेस में हो, लेकिन जिनके अगेंस्ट वायलेंस हुआ है उन्हें ये इंटीग्रेटेड सपोर्ट और असिस्टेंट प्रोवाइड करेगा, ठीक है। इसके अंदर 228 इमरजेंसी और नॉन इमरजेंसी एसेस दी गई है, सर्विसेज दी है, किस तरह की, मेडिकल, लीगल, साइकोलॉजिकल और counselling. One stop centre has been set up in headquarter of each district in Himachal Pradesh, यानी हर डिस्ट्रिक्ट के हेडक्वार्टर में एक वन स्टॉप सेंटर स्टैब्लिश किया गया है himachal pradesh में। ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है जो आपको पता भी होनी चाहिए। ओके, आगे चलते हैं महिला शक्ति केंद्राज। ये किसके अंडर में अप्रूव की गई है स्कीम? ये Beti Bachao Beti Padhao at block level in all district, सारी डिस्ट्रिक्ट में ब्लॉक लेवल पे himachal pradesh में अप्रूव की गई है इस स्कीम को। इसका ऑब्जेक्टिव क्या है? एम्पावर करती है रूरल वुमेन पे थ्रू कम्युनिटी पार्टिसिपेशन। पहली चीज़ एम्पावर, दूसरा किस पे फोकस करती है? रूरल वुमेन पे। तीसरी चीज़ कैसे? कम्युनिटी पार्टिसिपेशन, यानी कम्युनिटी के पार्टिसिपेशन में उनका काम करती है, ठीक है। बहुत सारी जैसे कि आ, किसी को कढ़ाई बुनाई आती है, कम्युनिटी जो बहुत अच्छी है, जिनके यहाँ का कोई हस्तकारी का काम है वो बहुत अच्छा है, तो उन्हें काम देना बहुत सारा इस तरह से, और फिर जिससे वो पैसे जनरेट कर सके, फिर जो हैंडीक्राफ्ट बनेगा उसे सेल करके उनको पैसे दिए जाएँ, इस तरह से इनको एम्पावर किया जाता है रूरल वुमेन को। स्टूडेंट वॉलंटियर जो है वो इसमें इंस्ट्रूमेंटल रोल प्ले करते हैं किस चीज़ के लिए? अवेयरनेस जनरेशन में, यानी स्टूडेंट्स को वॉलंटियर करने को बोला जाता है कि जो औरतें हैं, स्पेशली गांव की जो औरतें हैं, उनको जागरूक किया जाए कि इस तरह की स्कीम है आपके लिए जिसके आप फ़ायदा उठा सकते हो। Coming on to next one, that is Saksham Gudiya board.
ऑब्जेक्टिव क्या है इसका? रिकमेंडेशन देता है ये, किसे देता है? पॉलिसीज़ के लिए, कि जो एम्पावरमेंट, लड़कियों को एम्पावर करने के लिए एक्ट या रूल्स और पॉलिसीज़ बनाई जाती है उनकी सिक्योरिटी और सेफ्टी के लिए, वो किस तरह की होनी चाहिए, ये बोर्ड उसकी रिकमेंडेशन देता है। दूसरी काम क्या करता है? रिव्यू करता है कि जो प्रोग्राम है डिफरेंट प्रोटेक्शन के लिए बनाए गए हैं ये कितने हद तक काम कर रहे हैं और इनका जो प्रोविजन है वो ढंग से इम्प्लीमेंट हुए हैं या नहीं हुए हैं, ये इसका देखने का। तो दो काम करता है, रिकमेंडेशन का और रिव्यू का। Coming on to various scheme, अभी तक हमने S T, O B C, specially able के लिए पढ़ी थी, अब हम पढ़ेंगे वुमेन, चिल्ड्रन और गर्ल चाइल्ड के लिए कौन कौन सी स्कीम स्टेट ने लॉन्च की है। पहली है चाइल्ड प्रोटेक्शन स्कीम, ठीक है। इसके अंदर 43 चाइल्ड केयर इंस्टीट्यूशन बनाए गए हैं, 36 चाइल्ड चिल्ड्रन होम बनाए गए हैं। बेसिकली आपको क्या पता होना चाहिए, इन कैटेगरीज का नाम पता होना चाहिए और ये पता होना चाहिए किसके लिए है। दूसरी स्कीम है मुख्यमंत्री बाल उद्धार योजना, फाइनेंशियल असिस्टेंट दिया जाएगा इसमें, ठीक है, to provided children after leaving child care institution, यानी जो चाइल्ड केयर इंस्टीट्यूशन जो यहाँ पर है इन्हें छोड़ के जब बच्चा जाएगा 18 साल की एज के बाद, अगर वो कोई हायर एजुकेशन परस्यू करना चाहता है या कुछ भी पढ़ना चाहता है, कोई काम करना चाहता है, तो उसको फाइनेंशियल असिस्टेंट मिलेगा इसके अंदर। फिर है बाल बालिका सुरक्षा योजना, फोस्टर केयर प्रोग्राम्स, यानी जिन बच्चे जो ऑर्फन हो जाते हैं, अनाथ हो जाते हैं, उनके लिए फॉस्टर केयर होंगे। साथ ही साथ अमाउंट मिलेगा 2000 पर चाइल्ड पर मंथ सेक्शन किया जाएगा फोस्टर पेरेंट्स को, यानी जो बच्चे को अडॉप्ट कर रहे हैं उनको भी मिलेगा ये, ठीक है। And other than 500 per child per month as sanction on account of additional assistant from state, यानी इसके अलावा ये पैसे भी मिलेंगे, 500 रुपये एक्स्ट्रा मिलेंगे, ठीक है। Rehabilitation support to minor victims of rape, child abuse and objection objectionable background, ये भी क्लियर होगा कि जो आ, ऐसे विक्टिम्स होते हैं, माइनर विक्टिम्स होते हैं स्पेसिफिकली रेप के, चाइल्ड अब्यूज़ के, उनको रीस्टोर, ताकि उन्हें वापस सोसाइटी में इंक्लूज किया इंक्लूड किया जा सके, उन्हें उनका कॉन्फिडेंस बढ़ाया जा सके, उनकी काउंसलिंग की जाती है, उन्हें असिस्ट फाइनेंशियल सिक्योरिटी और सारी चीज़ें जो भी ज़रूरत है उन्हें बेटर बनाने के लिए, उनका कॉन्फिडेंस लेके आने के लिए, उनकी डिग्निटी वापस लेके आने के लिए, ठीक है, वो सब कुछ हेल्प कर हेल्प की जाएगी गवर्नमेंट की साइड से। इसके अंदर seven thousand five hundred per month का असिस्टेंट भी मिलेगा विक्टिम को 21 साल तक, ठीक है, 21 साल की उम्र तक। इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट सर्विसेज, सबसे पहले इसके अंदर सप्लीमेंट्री न्यूट्रिशन पे फोकस करती है, हेल्थ एजुकेशन पे फोकस करती है, हेल्थ चेकअप्स किए जाएंगे और नॉन फॉर्मल प्री एजुकेशन पे भी फोकस करेगी। तो ये स्कीम है जो हेल्थ और एजुकेशन दोनों को केटर करती है। इसके अंदर जो रेशियो है गवर्नमेंट और सेंटर का वो है सेंटर 90% जो पैसा होगा, जो फंड होगा वो 90% सेंटर की साइड से आएगा और 10% स्टेट की साइड से आएगा।
आगे चलते हैं, सप्लीमेंट्री न्यूट्रिशनल प्रोग्राम की बात करते हैं तो इसके अंदर आंगनवाड़ी सेंटर्स का बहुत बड़ा रोल है, ठीक है। सप्लीमेंट्री न्यूट्रिशन यानी आंगनवाड़ी जो वर्कर होते हैं वो घर में जाएंगी और आयरन टैबलेट्स, विटामिन टैबलेट्स, ठीक है, और फॉलिक एसिड्स, ये सारी चीज़ें दी जाती हैं ताकि बच्चे के अंदर जो है मॉल न्यूट्रिशन ना आए, ठीक। तो बेसिकली आपको यही पढ़ना है कि किसके थ्रू कर रहे हैं। 78 ब्लॉक्स में 18,925 आंगनबाड़ी सेंटर्स बनाए गए जिनके थ्रू इस प्रोग्राम को बढ़ाया जा रहा है, इंप्लीमेंट किया जा रहा है। फिर आता है मुख्यमंत्री कन्यादान योजना। इस प्रोग्राम के अंदर 51,000 की ग्रांट दी जाएगी गार्जियंस को जिनकी इनकम जो है 35,000 से ज़्यादा नहीं है सालाना। तो शादी के टाइम पे, लड़की की शादी के टाइम पे 51,000 की ग्रांट दी जाएगी। फिर आती है self employment assistant for women, ठीक है। Under the scheme 5,000 will be provided to women having annual income less than 35,000, यानी अगर वो और एक्टिविटीज़ करनी चाहती है, इनकम जनरेशन का कोई और वेंचर में पार्ट लेना चाहती है तो उनको 5,000 रुपये इसके अंदर मिलेंगे। उनकी जो इनकम है वो 35,000 से कम होनी चाहिए। पर फिर है विडो रीमैरिज स्कीम, यानी अगर कोई विडो दोबारा शादी करना चाहती है तो उनको 50,000 का असिस्टेंट मिलेगा कपल को under this scheme. Mother Teresa असहाय मातृ संबल योजना, ठीक है। इस एम, इसका एम क्या है? To provide assistant to of 6,000 per child per annum only for 2 children destitute women, यानी ऐसी वुमेन जो बीपीएल फैमिली से बिलोंग करती हैं और उन्हें घर से निकाल दिया गया है, अकेली रह रही है, उनके ऊपर उनके ऊपर बच्चों की जिम्मेदारी भी है, तो उन्हें 6,000 रुपये मिलेंगे हर चाइल्ड के लिए, लेकिन सिर्फ 2 बच्चों तक, ठीक है। और इसी साथ चिल्ड्रन टिल दी एज कब तक मिलेंगे? जब तक उनके बच्चों की एज 18 साल नहीं हो जाती है और उनकी फैमिली इनकम जो है वो 35,000 से कम होनी चाहिए। आई होप ये भी क्लियर होगा। आगे बढ़ते हैं, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ स्कीम है, बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत फेमस। कहाँ कहाँ इंप्लीमेंट हुई है वो याद रख लेना, याद करना है। कांगड़ा, हमीरपुर, ऊना, सोलन, सिरमौर, शिमला, बिलासपुर, मंडी, ठीक है, Himachal Pradesh की। ऑब्जेक्टिव क्या है? जेंडर बायस और सेक्स सेलेक्टिव एलिमिनेशन को कम करना, इसी के लिए आई थी। कई बार बच्चे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ एजुकेशन के लिए है, इसके लिए उसके लिए। जो लड़ फीमेल फीटिसाइड्स होता है, ठीक है, जो लड़कियों को मार दिया जाता है पैदा होने से पहले या पैदा होते ही, उसे कम करने के लिए स्कीम लॉन्च की गई थी कि ताकि जो फैमिलीज़ है उन्हें असिस्टेंट मिल सके कि आप अपनी बेटी को पढ़ाओ, आगे बढ़ाओ, तो आप ऐसा ऐसे काम ना करें, ऐसी जो इंसिडेंट्स है वो कम हो सके। आपको याद क्या रखना है, कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट में ये लॉन्च की गई है। बेटी है अनमोल योजना, under this scheme post birth grant, यानी बेटी के पैदा होने के बाद 12,000 से लेके 21,000 तक की ग्रांट दी जाएगी, ठीक है। By merging the scholarship into post birth grant component for 2 girls belonging to, यानी बीपीएल फैमिली से बिलोंग करते हो और 2 लड़कियों तक ये ग्रांट मिलेगी।
फिर scheme for adolescent girl, adolescent girls यानी 11 टू 14 ईयर की जो एज में आती हैं उन्हें फॉर्मल स्कूलिंग में लेकर आने के लिए, यानी ताकि वो स्कूल्स में एडमिशन बना रहे, उसके अंदर उन्हें न्यूट्रिशन उनका सपोर्ट करते रहे, हेल्थ स्टेटस अच्छा हो, उसके अंदर इन्हें ग्रांट दी जाएगी। इसका जो रेशियो है वो वही होगा 90 to 10 between centre and state. Pradhanmantri Matru Vandana Yojana यानी ये वुमेन्स के लिए है, जो प्रेग्नेंट वुमेन्स है, लैक्टेटिंग वुमेन है, उनके लिए है। पाँच हज़ार का इंसेंटिव दिया जाएगा इस स्कीम के अंदर, तीन इंस्टॉलमेंट में मिलेगी ये, ठीक है। तो आपको याद क्या रखना है, किसके लिए है, कितना पैसे मिलेंगे और कितनी इंस्टॉलमेंट में मिलेंगे, ठीक है। फिर है सशक्त महिला योजना, इस स्कीम के अंदर 11 साल से लेके 45 ईयर की फीमेल्स को फोकस किया गया है। क्या करते हैं, socio economic empowerment of rural women, तो यहाँ पे रूरल वुमेन को भी इंपॉर्टेंस दी गई है। अवेयरनेस क्रिएट करते हैं कि किस तरह से वो अपने राइट को यूटिलाइज कर सकती हैं, अपने फुल पोटेंशियल को रीच कर सकती हैं। अगर उन्हें कोई भी ज़रूरत है, पढ़ाई की हो, कोई नया काम शुरू करना है, उसमें फाइनेंशियल असिस्टेंट की ज़रूरत हो, तो वो यहाँ पर प्रोवाइड किया जाएगा। वन टाइम सीड मनी मिलेगा उनको पैंतीस हज़ार रुपये का पर S S G development self help group की साइड से, अगर वो सेल्फ हेल्प ग्रुप बनाना चाहती हैं तो पैंतीस हज़ार का वन टाइम इंस्टॉलमेंट मिलेगा। और पर गर्ल चाइल्ड पाँच हज़ार रुपये मिलेंगे, granted to five topper girls each of ten to twelfth examination में, यानी हर डिस्ट्रिक्ट में जो टेंथ और ट्वेल्थ में पाँच टॉपर लड़कियां होंगी टेंथ और ट्वेल्थ के एग्जाम में, उनको पाँच हज़ार रुपये की ग्रांट भी मिलेगी। अब हम आते हैं the expenditure on social services. अब ये सारी बात हो गई, एक सम अप कर लेते हैं पूरे का कि जो पूरे Economic Survey में बोला क्या गया है कि जो गवर्नमेंट का एक्सपेंडिचर है उसका सोशल सेक्टर पे कितना एक्सपेंडिचर होता है, ठीक है, एजुकेशन, हेल्थ और अदर्स, ठीक है। सो, सबसे पहले अगर हम जीडीपी की बात करते हैं तो proportion of GDP increased to 9.72% from 8.48%, यानी 2016-17 में 16-17 में इतना था, ठीक है, हमारा 16-17 में इतना था और वो बढ़ के अब 9.72% हो गया है। यानी सोशल सेक्टर पर जो एक्सपेंडिचर है टोटल जीडीपी का, ठीक है, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट का स्टेट लेवल पे, ठीक है, वो कितना हो गया, 9.72% हो गया है 2021-22 में। ये इंपॉर्टेंट है और ये आपको याद रखना है। आगे बात करते हैं एजुकेशन पे। अगर बेसिकली अलग अलग बात करें दोनों सेक्टर की, तो एजुकेशन पे कितना बढ़ा है, एजुकेशन पे 4.72% हो गया है यहाँ से। और हेल्थ की बात करते हैं तो अभी 1.70% हो गया 1.42% से। ईयर जो है वो यही है हमारे, ठीक। Expenditure on social services out of total budgetary expenditure, यानी अगर हम टोटल सोशल सर्विसेज की बात करें, ठीक है, तो टोटल बजट का जो एक्सपेंडिचर है उसमें से thirty three point nine one percent जो है वो सोशल सर्विसेज पे सरकार खर्च कर रही है। तैंतीस पॉइंट नौ एक परसेंट जो है वो दो हज़ार इक्कीस बाईस में बजट बजट का जो टोटल प्रोविजन था, जो टोटल पैसा था, उसका इतना परसेंट सोशल सर्विस पे खर्च कर रही है। पहले twenty nine point five two percent ही कर रही थी, यानी वो भी बड़ा है।
अब यहाँ पे कुछ डेटा दिया हुआ है लमसम ओवरऑल अमाउंट में, जो हमने अभी डिस्कस किया वही डेटा है टेबल फॉर्मेट में, तो आप देख सकते हो एज पर जीडीपी की अगर हम बात करते हैं तो एजुकेशन में जीडीपी का कितना पार्ट है 4.72, हेल्थ का 1.70 और अदर्स का 3.29। टोटल बजटरी सोशल सर्विसेज पे कितना एक्सपेंडिचर हो रहा है 9.72। वही हमने वहाँ पढ़ा है, यहाँ टेबल दी हुई है, मैं क्यों समझा रही हूँ आपको ताकि आपको पता चले कि टेबल से जल्दी याद हो जाता है, तो ये टेबल भी आपको याद करनी है। So that was all from my side guys, thank you so much. अगर अभी भी आपके माइंड में कोई भी क्वेश्चन है, कोई भी डाउट है रिलेटेड टू Economic Survey और any exam of Himachal Pradesh, you can contact us on this number, you can also mail us on this email ID. Thank you so much, have a great day.